आजकल की तेज रफ्तार वाली ज़िंदगी में स्थिरता का अभाव होता है, जिससे अशुभ घटना होने की संभावना बढ़ जाती है। साथ ही वर्तमान जीवन शैली के कारण बीमारियों का खतरा भी आम लोगों पर बढ़ता जाता है। ऐसे में हमारी प्राचीन संस्कृति हमें ऐसे मार्ग दिखाती है जिनसे हम स्वास्थ्य संबंधी अशुभ घटनाओं आदि को टाल सकते हैं। इन उपायों में से एक है महामृत्युंजय मंत्र का पाठ। यह पाठ भगवान शिव को प्रसन्न करने का मंत्र है। पुराणों में असाध्य रोगों व अकाल मृत्यु से मुक्ति के लिए इस मंत्र के जाप का विशेष उल्लेख मिलता है। यह मंत्र अत्यधिक शक्तिशाली भी माना जाता है। इसके बारे में प्रचलित पौराणिक कथा के अनुसार ऋषि मरकंडु के पुत्र मार्कंडेय का जीवन काल मात्र सोलह वर्ष का था। जब मार्कंडेय को अपने भाग्य का पता चला तो उसने शिवलिंग के समक्ष शिव पूजन प्रारंभ कर दिया। यमराज जब मार्कंडेय को लेने आए तो उसने अपनी बाहों को शिवलिंग के चारों तरफ लपेटकर दया याचना की। यम ने जबरन मार्कंडेय को शिवलिंग से अलग करने का प्रयत्न किया, जिस पर भगवान शिव क्रोधित हो उठे और यम को मृत्यु दंड दे दिया। भगवान शिव ने यम को इस शर्त पर जीवित किया कि ये बच्चा हमेशा जीवित रहे। यही से इस मंत्र की उत्पत्ति हुई थी। किन परिस्थितियों में कराया जाता है महामृत्युंजय पाठ? अक्सर हमें आने वाली विपत्तियों का आभास पहले से ही होने लगता है, लेकिन हम अपने दैनिक कार्यों में इतने व्यस्त होते हैं कि हम उन्हें नज़रअंदाज करते रहते हैं, जिसकी वजह से हमें उसका बाद में भी काफ़ी बुरा परिणाम भुगतना पड़ता है। महामृत्युंजय मंत्र हमारे जीवन की सारी आपदाओं से रक्षा करता है। आमतौर पर इन परिस्थितियों में हमें महामृत्युंजय पाठ जरूर करना चाहिए। परिवार के सदस्यों का स्वास्थ्य खराब होने पर, किसी काम को शुरू करते ही बाधा आने पर, नया घर बनवाने पर, गृह प्रवेश के बाद जितनी जल्दी संभव हो, कुंडली में कोई दोष होने पर महामृत्युंजय पूजा के लाभ। ग्रहों के सारे कुप्रभाव नष्ट हो जाते हैं, शोक मृत्यु के संकट टल जाते हैं, दोष का प्रभाव खत्म होता है, लंबे समय से होने वाले रोगों से राहत मिलती है, हर प्रकार का भय समाप्त होता है, पुराने कर्जे से भी मुक्ति के मार्ग खुलते हैं, काली शक्तियों का प्रभाव नष्ट होता है, गर्भवती महिलाओं के स्वास्थ्य पर ग्रहण का प्रभाव नष्ट होता है। ऐसे और वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय शिव शंकर।